पिछले लेक्चर में हम लोगों ने आर्टिकल 112 की चर्चा कर लिया है, ठीक, जिसमें एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसकी चर्चा है। और आप जानते हैं कि राष्ट्रपति के नाम से हमारे यहाँ काम होता है। राष्ट्रपति हर साल आय व्यय का एक विवरण रखवाता है सदन में, और ऐसा वित्त मंत्री के माध्यम से होता है। और जैसा कि बताया था कि पहले रेल बजट और आम बजट की संज्ञा थी। 1923 में पहली बार रेल बजट पेश किया गया था और रेल बजट जो है एकवर्थ कमेटी की सिफारिश पर आया था। जब रेल बजट आया तो बजट आम बजट बन गया। वैसे आप देखेंगे तो बजट शब्द का जो है ना आपको संविधान में उल्लेख नहीं मिलता है, वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख मिलेगा। जैसे मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर राष्ट्रपति काम करते हैं, आर्टिकल 74 में ये लिखा मिलता है। ये बात और है कि हम लोग कैबिनेट ये सब वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। कैबिनेट शब्द का प्रयोग जो है संविधान में मिलता नहीं है। हालांकि आर्टिकल 352 में एक बार इसकी चर्चा जो है, जब आपातकाल लगाया गया तो एक कैबिनेट शब्द का एक बार उपयोग आता है। अदरवाइज मंत्रिपरिषद शब्द आप इसको समझें, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। उसी तरीके से बजट शब्द ना समझें, बल्कि इसको एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जिसको आमतौर पर आप आय व्यय का विवरण कह सकते हैं। तो एक जो संविधान में लिखा है मैं उसकी परिपाटी बता रहा हूँ। आम चलन में लोग कहते हैं बजट की ही बात करते हैं, और बजट भी है आय व्यय का विवरण। हर देश अपना अपना बजट रखता है, लेकिन हम लोग इस रूप में जानते हैं। और अमेरिका में तो आय व्यय का विवरण ही कहा जाता है, इनकम एक्सपेंडिचर स्टेटमेंट। तो फिर हमने देखा कि ये 2017 में फिर रेल बजट और आम बजट एक बजट बन गया, यानी बजट हो गया। तो 1923 से जो रेल बजट अलग था वो 2017 आते आते एक बार फिर एक हो गया। ठीक है, ये आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए हो गया जो कल मतलब पिछले लेक्चर में हम लोगों ने चर्चा किया था। अब आज जो हम लोग बात करने जा रहे हैं वो बात करेंगे बजट की विधायी प्रक्रिया की, है ना। जब बजट बन जाता है तो बजट की बच्चा एक विधायी प्रक्रिया होती है। बजट का निर्माण जो है आमतौर पे छः सात महीने लग जाते हैं। पहले हम लोग सात आठ महीने भी बोलते थे जब बजट आखिर में पेश होता था। अब जनवरी ख़त्म होते ही एक तारीख को बजट आ जाता है। पहले 28 फरवरी को आता था, मतलब फरवरी के आखिर में। तो आखिरी दिन में एक महीने का पूरा अंतर था ना, तो एक महीना घट गया। जनरली जुलाई अगस्त से बजट को बनाने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, तो वहाँ से अगर जनवरी तक जोड़ेंगे, एक फरवरी को तो आ ही जाता है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है छः सात महीना या छः महीना, उसमें बजट बनाया जाता है, है ना। तो बजट में सिंपली फाइनेंस जो डिपार्टमेंट होता है वो सारे डिपार्टमेंट की क्या ज़रूरत है अगले साल के लिए। जैसे एक फरवरी को बजट जब पेश किया गया तो ये साल 2023-24 का बजट था।
जो कि अप्रैल में एक तारीख से क्या खर्च करेंगे उसकी शुरुआत करनी थी। पिछले वाले बजट के इकतीस मार्च तक पैसा मिला था। आपका नया प्रोजेक्ट है, नया सोच है, कैसे क्या करना है, डिपार्टमेंट कैसे चलाना है, क्या परियोजना है, क्या योजना है, हर डिपार्टमेंट की जहाँ जिस तरीके से होता है, है ना, जिसकी जिस वर्क नेचर जैसा है। जैसे सड़क वाला होगा तो उसका वर्क नेचर अलग होगा, डिफेंस है तो उसका वर्क नेचर अलग है। बट डिफेंस में हो सकता है उसको अस्त्र शस्त्र खरीदने हो, लेकिन जो दूसरा डिपार्टमेंट है उसको कुछ और करना है, भाई एजुकेशन का डिपार्टमेंट है उसको कुछ और करना है। तो सबको पैसे की ज़रूरत है, लेकिन ये पैसे को सब कलेक्ट करके पूरे तरीके से पैसा भेजता है। पैसे का कलेक्शन जो होता है वो कौन करेगा? सबको हिसाब लेकर के फाइनेंस मिनिस्टर जाता है। तो बजट बन गया। बजट की एक विधायी प्रक्रिया होगी, क्योंकि आप संविधान में ही पढ़ेंगे कि बिना संसद के परमिशन के न एक रुपया कर वसूला जा सकता है और न ही संचित निधि से पैसा निकाला जा सकता है। मतलब परमिशन मस्ट है पार्लियामेंट का। सरकार जो है अपने आप में पैसा खर्च करने के लिए अंतिम फैसला नहीं है। सरकार पैसा खर्च करने या पैसा कमाने को लेकर के वह एक जो है आश्रित है संसद पर। तो विधायी प्रक्रिया में क्या है उसके चरणबद्ध तरीके से बात करेंगे। तो पहला है बजट प्रस्तुत करना। इसमें लिखेंगे प्रेजेंटेशन ऑफ बजट। तो जब हम प्रेजेंटेशन ऑफ बजट की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है कि बजट को प्रेजेंट करना। तो एक लाइन लिखें, the demand of demands of grants of the budget are presented, the demands of grants of the budget are presented before the Lok Sabha by the prime finance minister on a certain day. ठीक है ना। इसका मतलब यह है कि बजट की अनुदान मांगों को किसी निश्चित दिन वित्त मंत्री लोकसभा में प्रस्तुत करता है या लोक वित्त मंत्री द्वारा लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। और वो निश्चित दिन क्या है? एक फरवरी है ना। निश्चित दिन तो यही है ना, एक फरवरी। और इसके पहले निश्चित दिन क्या होता था? फरवरी का आखिरी दिन। अब फरवरी का पहला दिन होता है, यही निश्चित दिन। लेकिन रिकमेंडेशन किसकी होती है? किसके रिकमेंडेशन पर ये बजट फाइनेंस मिनिस्टर लोकसभा में रखता है? हाँ, ये सब चीज़ को ध्यान रखो, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के।
हाँ, अब इसी में वहीं पे विकल्प दे दे कि फाइनेंस मिनिस्टर जो है, जो बजट रखता है सदन में, वो किसके रिकमेंडेशन से रखता है, किसकी सिफारिश पे। पूर्व एक प्रकार से राष्ट्रपति की पूर्व सिफारिश है, सिफारिश भी नहीं, पूर्व सिफारिश पहले दे दी गई है अनुमति, तो, तो कह दिया किसकी पूर्व सिफारिश पर रखता है, तो उसी में प्रधानमंत्री लिख दिया, उसी में स्पीकर लिख दिया, राष्ट्रपति लिख दिया, उपराष्ट्रपति। तो कई माई के लाल ऐसे हैं जो जा सकते हैं कहीं भी राष्ट्रपति को छोड़ करके, है ना। राष्ट्रपति को ही छोड़ेंगे, बाकी तीन विकल्प तो पकड़ेंगे। गलत हमेशा जल्दी से मिलता है, इसलिए कहा जाता है अच्छा व्यक्ति और अच्छी किताबें देर में समझ में आती हैं, सही चीज़ समझने के लिए थोड़ा वक्त लगता है, ठीक है ना। इसमें आगे लिखेंगे, फिर जब बजट प्रेजेंट कर, कर देगा, लिखें in this budget speech, in his लिखिए, in his budget speech the finance minister explains the important topics related to the budget. वित्त मंत्री अपने बजट भाषण में, वित्त मंत्री अपने बजट भाषण में बजट से जुड़े महत्वपूर्ण विषयों का स्पष्टीकरण करता है, ठीक है, उसको क्लेरिफाई करेगा, बताएगा कि यार हम ये सब क्यों कर रहे हैं, ठीक है ना। बजट भाषण में रख दिया उसने। अब अगर आपको देखा जाए जनरली बजट में होता क्या है, जैसे आपके क्वेश्चन है, बेसिकली बजट तो आप समझ ही गए, बजट का मतलब इनकम एक्सपेंडिचर का एक स्टेटमेंट है, जिसको भारतीय संविधान में या भारतीय कॉन्टेक्स्ट में कहें एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम कहते हैं, ठीक है। लेकिन जनरली बजट में क्या होता है, तो कुछ हम एक दो पॉइंट बताते हैं आपको कि कभी कोई एग्ज़ाम में कहीं कहीं कोई बात कहनी है कि भाई बजट में क्या होता है ऐसा, है ना। आपसे कोई पूछा कि बजट में क्या होता है, तो आप तो तैयारी करते हैं, तो ये अपेक्षा आपसे हो सकती है कि भाई बजट में क्या होता है बताया जाए। तो पहला लिखिए, पहले तो यही लिखिए कि generally the budget consists of, साधारणतः बजट में होता है, नंबर वन लिखिएगा, हम्म, a statement of receipt and expenditure of the previous year, ठीक है, receipt and expenditure of previous year, पिछले वर्ष की प्राप्तियों और व्यय का ब्यौरा, राइट।
एंड रिव्यू, उसी में जोड़ के लिख लीजिए, and review of the financial position, and the review of the financial position during this period, इस दौरान की वित्तीय स्थिति की समीक्षा, और कर लीजिए, और इस दौरान की वित्तीय स्थिति की समीक्षा। बजट में क्या हो गया, पिछले साल की जो रिसिप्ट है, एक्सपेंडिचर्स हैं, ठीक है ना, उसका ब्यौरा और उसकी समीक्षा, इस दौरान की समीक्षा। तो एक लाइन तो ये आपको है, जो एक बात है। नेक्स्ट लिखिए, सेकंड लिखिएगा, estimation of receipts and expenditure for the next year, है ना। इसका मतलब आगामी वर्ष की प्राप्तियों और व्यय का आकलन उसमें होता है बजट में। दूसरी बात, ये तो सिंपल फंडा है कि पिछले साल का रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर और अगले साल का रिसिप्ट एंड एक्सपेंडिचर, ठीक है। तीसरा, proposal of income to meet the expenditure, proposal of the income to meet the expenditure of the ensuing year, ensuing word आएगा वैसे, ensuing year, E N S U I N G करिए, इंसुइंग ईयर। इसका मतलब आगामी वर्ष के व्यय को पूरा करने के लिए आय का प्रस्ताव। आगामी वर्ष जैसे तेईस चौबीस के व्यय को पूरा करने के लिए आय कहाँ से आएगा उसका प्रपोजल, ठीक है। आगे लिखिए इसी में, after presentation in the Lok Sabha, Lok Sabha में प्रस्तुति के बाद the budget is also presented in the Rajya Sabha के बाद बजट को राज्यसभा में भी प्रस्तुत किया जाता है। ये हो गई बात प्रस्तुति तक। तो प्रस्तुति में जो बात बजट प्रस्तुत करना, ये उसके लक्षण आप समझ लिए आप, ठीक है ना। बजट प्रस्तुत हो गया। जिस दिन बजट प्रस्तुत किया जाता है, आपने जनरली टीवी खोल के देखा होगा कि बजट जब प्रस्तुत होता है तो सिर्फ बजट भाषण होता है। वित्त मंत्री बजट को शुरू करते हैं जब बोलना तो आखिर तक बोलते हैं, चाहे उसमें दो घंटा लगे, आधा घंटा लगे, डेढ़ घंटा लगे, एक्स वाई जेड जो भी है, है ना। उसमें बजट पर बहस एक दूसरा पक्ष है, दूसरी अवस्था। तो एक हेडिंग लिखें, debate on the budget. After the presentation of the budget, the budget proposal are debated in the both the houses. Budget प्रस्तुति के बाद बजट प्रस्तावों पर दोनों में बहस होती है, दोनों सदनों में बहस होती है। बहस मैंने बोला ना तुरंत नहीं होती है, इसके लिए एक समय निर्धारित किया जाता है, है ना। फिर सब लोग बजट वजट की कॉपी वॉपी रहती, जाओ पहले पढ़ो वढ़ो तभी तो बहस करोगे। अभी तो वित्त मंत्री बोले ही है ना, वित्त मंत्री पार्लियामेंट में दो ढाई घंटे में बोल दिए, कभी कभी डेढ़ घंटे दो घंटे, वो बजट के ऊपर निर्भर करता है कैसा बजट बनाया गया है, कितना बोलने लायक है, हो गया, कम ज़्यादा हो सकता है इसमें, ठीक। अब ये जो बजट छः सात महीने में बना है और बहुत सारे बुद्धि दिमाग लगा करके पूरा एक, एक तैयार किया गया और उसको दो घंटे में जा कर के बोल दिया गया, और वहाँ बैठे हुए लोग कितना सुनते हैं, आप उनको देख करके आइडिया लगाइए। पार्लियामेंट में जो लोग बैठे होते हैं, हमें नहीं लगता कि उतने मन से, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सुनते भी हैं, और वो भी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ है जिसको सुनने के लिए लोग आतुर रहते हैं। जैसे अगर सर्विस क्लास होगा तो अपना हिस्सा देखता है कि बजट में क्या है, है ना। इंडस्ट्री के लोग हैं तो अपना हिस्सा तलाश रहे होते हैं कि भाई बजट में ऐसा क्या है। After the presentation of the budget, the budget proposal are debated in the both the houses. आगे लिखो, लिखें, बहस का प्रारंभ विपक्षी दल का नेता करता है। The debate is initiated by the leader of opposition. समझ गए? ये क्वेश्चन, बजट का बहस कौन शुरू करेगा? विपक्ष का नेता करता है। बहस के दौरान ना तो कोई मतदान होता है, during the debate there is no voting, ना तो कोई मतदान होता है, and no amendment are introduced, और ना ही कोई संशोधन पेश किया जाता है, सिर्फ बहस होती है। हम्म, ठीक है। बहस के दौरान क्या हुआ? कोई भी संशोधन या मतदान की बात नहीं होती है, नहीं की जाती। एक इम्पॉर्टेंट लाइन और बता रहे हैं आपको, इसमें लिखिएगा, although not all expenditure charged on the consolidated fund. हालांकि संचित निधि पर भारित समस्त व्यय Not all expenditure charge on the consolidated fund and submitted for the approval of parliament. इस लाइन को ध्यान रखना। संचित निधि पर भारित समस्त व्यय संसद की स्वीकृति के लिए प्रस्तुत नहीं किए जाते, है ना। ठीक है, आगे लिखिएगा अनुदान की मांग। अनुदान की मांग लिखो, डिमांड्स ऑफ ग्रांट्स। ठीक है, अनुदान की मांग में लिखिए डिमांड्स ऑफ ग्रांट्स। इसमें लिखें आफ्टर द डिबेट, अब डिबेट खत्म हो गया, बहस खत्म हो गई ना, बहस के बाद all expenditure estimates in addition to the expenditure charged on the Consolidated Fund of India, expenditure charged on the Consolidated Fund of India are presented before the Lok Sabha in the form of demands for grants. इसका मतलब यह है कि बहस के बाद भारत की संचित निधि पर भारित व्यय के अतिरिक्त, संचित निधि पर भारित व्यय के अतिरिक्त समस्त व्यय आकलन को लोकसभा के समक्ष अनुदान मांगों के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। हुँ? अनुदान मांगों के रूप में कहाँ प्रस्तुत किया जाता है, हमने इंडिकेट किया हो कहाँ। अगर कहा जाए कि बहस के बाद अनुदान मांगों को कहाँ पेश किया जाता है, लोकसभा में, राज्यसभा में, कुछ और लिख दे, मंत्रिपरिषद में, ऐसे बिगाड़ के बनाते हैं ना सवाल, तो आपको कहेंगे लोकसभा में। ठीक है, जब पेश किया जाएगा इसकी, तब इस दौरान क्या हो सकता है, एक लाइन लिखिएगा। ड्यूरिंग दिस, इस दौरान amendments proposal related to, amendment proposal related to budget are also presented. क्या होगा इस दौरान? बजट से संबंधित संशोधन प्रस्ताव भी पेश किए जाते हैं। हाँ, बजट से संबंधित, ठीक है ना, संशोधन प्रस्ताव भी पेश किए जाते हैं। यानी बजट में कोई संशोधन अगर आप चाहते हैं तो उसको पेश कर सकते हैं। और बजट में संशोधन बच्चा क्या चाहिए होगा भाई, कोई परियोजना है, कोई योजना है, ज़्यादा एक्सपेंडिचर है, फालतू लग रहा है विपक्ष को, तो अपना संशोधन सुझाएगा। और संशोधन कौन सुझाएगा? सरकार नहीं, वो तो रखा ही है। संशोधन विरोधी सुझाएगा कि भैया ये होना चाहिए, है ना। आगे लिखो, अगर अनुदान मांग रखा गया है तो कहाँ रखा गया है? लोकसभा में। अब संसद नहीं, लोकसभा में। लोकसभा क्या कर सकती है? उसको स्वीकार भी कर सकती है और अस्वीकार भी कर सकती है। तो लिखो अगला line, the Lok Sabha can assent or refuse. ठीक है, लोकसभा स्वीकार कर सकती है और इनकार भी कर सकती है, उसको रिफ्यूज कर सकती है, या फिर क्या कर सकती है? Reduce the amount of money, मांगी गई राशि को कम कर सकती है। ठीक है, तीन काम कर सकती है। पहला, बात को मान ले, दूसरा ना माने, तीसरा माने लेकिन बोले कम कर दो, और चौथा राशि बढ़ा नहीं सकती है। क्लियर हो कि नहीं? हाँ हाँ जी। अगर ग्रांट को मांगा गया है, क्यों <laughs> यार अपने घर में आप पैसा मांगो, घर जैसे आप जाके कहो घर वालों से मुझे होंडा सिटी लेनी है, अह, गजब कार ले लिया आपने, बेरोजगार हैं अव्वल दर्जे के, है ना? क्यों आप अव्वल दर्जे के बेरोजगार हैं, धेले भर की कमाई नहीं है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, है ना? मतलब हर तरह हर लिहाज से घर में आप मतलब निठल्ले हैं भाई। जो पढ़ता नहीं है और कमाता नहीं है, देखो कमाई की एक उम्र होती है, पढ़ाई की भी एक उम्र होती है। पढ़ाई शुरू करने की एक उम्र होती है, लेकिन पढ़ाई ख़त्म करने की कोई उम्र नहीं है। पढ़ाई तो कभी भी कीजिए, कर ही नहीं रहे हैं, पढ़ाई तो कर रहे हैं आपको पढ़ाते समय। क्यों भाई, आपको पढ़ाते समय आपको क्या लगता है हम ऐसे घूमते रहते हैं? हाँ? अब ये बात नहीं कह सकते कि हम आपसे ज़्यादा पढ़ते हैं, क्योंकि ये बड़ी बात हो जाएगी, लेकिन हम आपसे कम भी नहीं पढ़ते हैं।
हाँ भाई, हमारा पढ़ने का ढंग अलग हो गया है। हमारे, हमारी स्पर्धा अपने आप से ही है। हम तो ड्यूटी ओरिएंटेड पर्सन हो गए ना। हमें क्लास का लेक्चर अपना मेंटेन करना है, कहीं भाषण देना है उसको मेंटेन करना है, आर्टिकल लिखना है उस पर काम करना है, किताब लिखना है उस पर काम करना है। कोई कुछ पूछे आप ही कुछ पूछ लें, क्लास में पूछ लें, क्लास के बाहर पूछ लें, सड़क पे पूछ लें, जहाँ चाहें रोक के पूछ लें, तो हमको बताने लायक तैयार रहना पड़ता है। तो ज़्यादा तो नहीं पढ़ते आपसे, लेकिन लगता तो होगा इन बातों से कम भी नहीं पढ़ते। तो पढ़ना तो पड़ता ही है। तो पढ़ाई की उम्र कब ख़त्म होगी इसकी कोई निर्धारण नहीं है, लेकिन पढ़ाई कब शुरू होगी, एक बच्चे में कब पढ़ाई डालना शुरू करना है, इसका अपना एक निर्धारित उम्र किया जा सकता है और है भी। तो पढ़ने में मन न लगे पढ़ने की उम्र में, भाई पढ़ने की उम्र में पढ़ने वाली उम्र है, कमाने की है नहीं, तो कमाने वाली अपेक्षा तो नहीं की जाएगी, लेकिन पढ़ने वाली तो की जाएगी। अगर आप पढ़ने की उम्र में पढ़ नहीं रहे हैं और कमाने की उम्र है ही नहीं, है ना, और घर का ना काम ना काज, तो आप फिर वही वही निठल्लेगिरी वाली हाल हो जाएगा। फिर बात जा रही है निठल्लेगिरी की तरफ। और आप जैसे एक होंडा सिटी, मैंने बोला कि एक होंडा सिटी की डिमांड करें, तो पार्लियामेंट जो है, जो आपका घर है सदन, लोकसभा, वहाँ भी एक लोकसभा एक राज्यसभा है। बड़े काम के लिए लोकसभा में जाना पड़ता है। कभी-कभी देखे होंगे कि घर में बड़ा कोई काम करेंगे, जैसे आपको कार खरीदना है, प्लॉट खरीदना है, है ना, शादी ब्याह करना है, ये सब जो और भी ऐसे जोड़ लीजिए, घर बनाना है, ये सब काम बड़े काम है। तो उसमें लोकसभा की सहमति लेंगे। लोकसभा रूपी मतलब आपके पिताजी की सहमति। और माँ क्या है? राज्यसभा है। माँ उसको लोकसभा अप्रूवल के लिए भेज सकता है, <laughs> भेजता है, चौदह दिन तक रोक सकती है वो, है ना। हाँ, लेकिन कुछ मामले होते हैं मनी बिल की तरह होते हैं, जिसमें बाप ने जो फैसला ले लिया, माँ ले ना ले, बाप ले चुका है। जैसे आप होंडा सिटी की जाके पिताजी से बोलें कि कोचिंग जाने में बड़ी तकलीफ होती है, एक होंडा सिटी हमको दिलवा दीजिए, ठीक, उसने फैसला रिफ्यूज़ कर दिया, बकवास मत कर, साइकिल खरीद ले एक को, पैदल जा, साइकिल से जा, एक्टिवा से चला जा, ज़्यादा से ज़्यादा, ये कहाँ से फुतूर चढ़ गया तुम्हारे।
तो वो रिफ्यूज़ कर देगा, वो राज्यसभा से पूछेगा भी नहीं कि रिफ्यूज़ करेंगे ना करें। तो कहीं कहीं लोकसभा का जो अधिकार है वो बहुत बड़ा है। तो जब बजट लोकसभा में प्रस्तुत होता है तो लोकसभा तीन काम कर सकती है। जब आप होंडा सिटी की डिमांड करेंगे तो तीन काम किया जा सकता है, उसको स्वीकार कर लिया जाए, उसको रिफ्यूज़ कर दिया जाए। पिताजी ने कहा, क्या कहा, होंडा सिटी, हाँ हाँ बिल्कुल बेटा क्यों नहीं, जरूर लो होंडा सिटी, निठल्ले गिरी में एक और मदद कर देंगे तुम्हारी हम, पैसा वैसा है, उन्होंने स्वीकार कर लिया। बड़े बेबाक पिताश्री थे, अमीर थे, और भले ही वो अमीर हों या जैसे भी हों, लेने की स्थिति हो, लेकिन लगा इसकी ज़रूरत नहीं, रिफ्यूज़ कर देंगे। भाई संचित निधि में पैसा पड़ा है तो क्या लुटाओगे क्या? है? बिना मतलब को लुटा दोगे? किसका पैसा है? जनता का। तो पिताजी के अकाउंट में माना बीस लाख रुपए पड़ा है तो तुम कार के लिए बोले होंडा सिटी लें, लुटा देंगे क्या? देखेंगे ना ज़रूरत है कि नहीं। तो उन्होंने क्या किया, या तो एक्सेप्ट कर लें, रिफ्यूज़ कर दें, या कम कर दें कि कार तो ले, होंडा सिटी के जिद क्यों, आल्टो ले लो, कम हो गया ना, लेकिन वो बढ़ा नहीं सकते। जैसे होंडा सिटी का आप डिमांड करें तो आपको मर्सिडीज नहीं दिलाएंगे, यह उनके अधिकार में नहीं है, ठीक है। तो लेकिन चूंकि लोकसभा में सरकार का बहुमत होता है, तो आपने जनरली देखे होंगे कि बजट पेश होता है, बजट पास हो जाता है। हम कटौती प्रस्ताव की बात आगे करेंगे, नीति कटौती की बात करेंगे, सांकेतिक कटौती की बात करेंगे, टोकन कट की बात करेंगे जो सांकेतिक वगैरह है, मितव्ययिता कटौती की बात करेंगे। तीन कट लग सकते हैं। पॉलिसी ही कट कर दो भाई, आपने प्रपोजल ही तो रखा है ना। बजट क्या है, बजट अप्रूवल थोड़ी मिल गया। वित्त मंत्री ने बजट भाषण किया, बहस हो रही, बहस में कुछ अच्छी चीज निकल आई, बोले भाई ये मुझे याद है बयासी परियोजना थी नौ सौ करोड़ रुपए की, बहुत पहले की बात बता रहे हैं आपको, हम लोग पढ़ते थे उस टाइम, नौ सौ करोड़ की बयासी परियोजना थी। उस पर चर्चा हुआ कि पहले परियोजना बनाइए, फिर ये करिए, फिर उधर हमारी उसकी लड़ाई रहती, कल कोई बम फोड़े पानी, ये मतलब ऐसे डिस्कस हो रहा था। तो हम बहुत संवेदनशील जगहों पर बहुत वैसा कोई काम करने जाएंगे जो हमारे लिए ही खतरे हो जाएं, तो कोई याद दिला देगा ना। अगर सरकार को यह समझ में आ जाए, बजट पेश करने वाले, कि साहब ये यार ठीक बोला जा रहा है, तो आप पॉलिसी भी कट कर सकते हैं।
भाई हम चार पॉलिसी आपके सामने रखे, बहस में पता चला कि एक पॉलिसी यार हटाया जा सकता, पॉलिसी कट कर लो, मितव्ययिता कटौती भी लाई जा सकती है, इसमें कोई ज़रूरी दिक्कत नहीं है। भाई कोई चीज़ सौ रुपये की है, हमने आपको परामर्श दिया कि ये चीज़ अस्सी रुपये की भी तो लाई जा सकती है और ये मिलती है वहाँ पर, तो बीस रुपया कम हो गया ना, ये क्या हो गया, इकोनॉमी हो गया ना, मितव्ययिता आ गई ना इसमें। तो तीन प्रकार का कट लगाया जा सकता है। पॉलिसी को ही कट कर दो, पैसे को कम कर दो, मितव्ययी कर दो, और एक सांकेतिक होता है जो सरकार को नीचा दिखाने के लिए विपक्षी करते हैं, सांकेतिक कटौती। जैसे हम आपसे कहें कि हम आपको दस हज़ार रुपया देंगे लेकिन एक रुपया कम देंगे, माना ऐसे बोलें, या सौ रुपया कम देंगे, तो आप कहेंगे यार दस हज़ार दे रहा है, एक रुपया कम क्यों नहीं। कभी आपको एक एग्जाम्पल देते हैं, आप दुकान पे जाइए, गए होंगे, हुआ होगा, बस हम याद दिला रहे हैं, आप रिमाइंड कीजिए, कभी न कभी आपके साथ हुआ होगा, सबके साथ कम ज़्यादा हुआ होगा। आप एक दुकान पे गए और बोले ये मान लो डब्बा लेना है, आपने कहा जरा मुझे डब्बा दिखाइए, ये लेना है। उसने डब्बा रखा, आपने कहा कितने का है, उसने कहा सौ रुपये का, ये सौ रुपये। आपने कहा कुछ कम नहीं हो सकता क्या? ठीक है। उसने कहा कि भाई इसमें मार्जिन नहीं रहती है, थोड़े मोड़ा मिलता है, लेकिन आप कह रहे हैं तो पाँच रुपये कम कर सकता हूँ। ठीक है। आपने कहा कि ये अस्सी रुपये का दे सकते हो, उसने पाँच रुपये कम किया, आपने कहा अस्सी रुपये दोगे, उसने कहा चलिए अपना रास्ता पकड़िए, सिर्फ पंचानवे रुपये से एक रुपये कम नहीं देंगे। फिर आपने कहा अरे यार चलो चलो अच्छा छोड़ो, पचासी रुपये दे देंगे। ठीक है, पचासी रुपये देने के लिए आप तैयार हुए। उसने कहा भाई साहब पंचानवे रुपये से एक रुपया कम नहीं करूंगा। अब उसके कहने में और जोर है, पहले पाँच रुपया कम किया, ये उसकी लिबर्टी दिखती है, मतलब लिबरल है थोड़ा, मार्जिन को कम किया, मतलब पहले कह रहा था कम है और कम कर लिया, हमें लगा चलो अस्सी पचासी में कर लेते हैं, तो उसने और जोर दे के कहा कि भाई साहब इससे एक रुपया भी कम नहीं होगा पंचानवे रुपये से, आपको लेना हो तो लीजिए, ना लेना हो तो भैया तो कोई बात ही नहीं है। ठीक। आपने कहा अच्छा छोड़ो यार, ना पंचानवे ना पचासी, नब्बे रुपये देंगे आपको। ठीक। आप तो उसको पाँच रुपये बढ़े, फिर पाँच रुपये बढ़े, अब वो बोलेगा आपको समझ में नहीं आ रही भाई साहब, हमने बोल दिया ना कि पंचानवे रुपये से एक पैसा कम नहीं होगा, एक पैसा, हम एक रुपया कम नहीं करेंगे, आप तो नब्बे रुपये की बात कर रहे हैं।
आपको धीरे धीरे बुरा लगने लगेगा, जैसे वो बोलता जा रहा है आपको धीरे धीरे बुरा लगेगा। तो उसका प्रतिकार यही होगा कि हम उसका सामान नहीं लेंगे, एक रुपये भी कम नहीं करोगे तुम, मतलब नब्बे का तो छोड़ो तो चौरानवे का भी नहीं, हाँ हाँ चौरानवे रुपये का भी नहीं देंगे। कभी ऐसा कम ज़्यादा किसी न किसी के साथ हुआ ही होगा, आप याद करेंगे तो कभी न कभी हुआ होगा। आप गुस्से से उस सामान को रखो तुम अपना, फिर आप चले आए होंगे, ठीक। आने के बाद चूंकि डिब्बा तो आपको लेना है तो अगल बगल की दुकान पे जाएंगे फिर लेंगे। तो उसने उस दुकान पे गए तो उसने कहा डब्बा कितने का, बोला एक सौ दस रुपये की। भाई इसमें कोई <laughs> ऐसा तो था नहीं, वो तो दुकानदार को कितना मार्जिन लेना है, किस तरीके से बार्गेनिंग करना लोगों पे निर्भर है। उसने सोचा एक सौ दस, भाई हर लोग अपना बार्गेनिंग का एक लेवल रखता है ना। उसने सौ में पंचानवे तक आना था, उसको एक सौ दस में हो सकता है सौ तक आना हो, अपना अपना बार्गेनिंग लेवल भी तो मैनेज करते हैं ना। उन्होंने कहा एक सौ दस। तो आप छूटते ही क्या बोलोगे मालूम है, छूटते ही बोलोगे अरे यार क्या लूट रहे हो यार, अभी बगल की दुकान में पंचानवे रुपए का दे रहा था, हमने नहीं लिया। ठीक, क्योंकि असल में क्या होता है ना, खरीदारी जो है डिपेंड्स ऑन एटीट्यूड। यह पैसे पर बाद में निर्भर होता है, पहले हमारे एटीट्यूड पर निर्भर होता है। हमारे जेब में पाँच हज़ार रुपये है, लेकिन हो सकता है कि हम सौ रुपये की चीज़ पंचानवे लेना चाहते हों। तो यहाँ बात पैसों की नहीं थी, बात एटीट्यूड की थी। जैसे उसने कहा कि एक सौ दस रुपये का है, हमने कहा अरे भाई वो बगल का दुकानदार तो पंचानवे रुपये का दे रहा है, आप तो यार बड़ी लुटाई मचा रखे हो। अब ये डिपेंड करता है कि आपकी इस प्रतिक्रिया पर उसका एटीट्यूड कैसा है। उसका दो हो सकता है, एक ये हो सकता है कि नहीं भाई साहब पड़ता नहीं पड़ता है, वो पता नहीं कैसे दे रहे हैं, हमारा तो एक सौ दस का है, ज़्यादा से ज़्यादा आप करेंगे पाँच रुपये कम कर देंगे, इतना हो सकता है। लेकिन वो किस तरह से हम हम नहीं समझ पाते ना, वो हमसे मतलब है। एक तो ये होता है जब आप एक बोलेगा कि जब पंचानवे रुपये मिल रहा है तो जाकर वहीं से ले लीजिए। अब जैसे ये वाला जवाब देगा कि जब पंचानवे को वहाँ मिल रहा है तो हमारे यहाँ क्या कर रहे हैं, वहीं से जाके ले लीजिए, क्योंकि वहाँ जा नहीं सकते। अब पंचानवे का भी लेने के लिए वहाँ नहीं जा सकते, अरे यार थोड़ा और कम करो। थोड़ा करते करते उसने बोला कि अगर आप लेना चाह रहे हैं तो एक रेट है भैया, पंचानवे रुपये दे दूंगा।
आप वही सामान उसके यहाँ से पंचानवे रुपये का लाएंगे, लाए होंगे, लेकिन उसकी दुकान पे नहीं गए होंगे। ये तो मैंने इतना नो प्रॉफिट नो लॉस बता दे। हो सकता है कि पूरे बाजार में सौ रुपये से कम में ना मिलता तो आप उस सौ रुपये को लाते, बट उसकी दुकान पे नहीं गए होंगे, है ना। तो यह एक प्रकार से जिद है, यह एक ऐसी जिद है जिसमें पैसे की बचत की बात नहीं है, सिर्फ इसमें जिद की बात। जब उसने कहा कि एक रुपया भी कम नहीं कर सकते तो आपको जिद हो गया कि अब एक रुपया बिना कम कराए लेंगे नहीं। जब बजट में कहा जाता है कि आपको हम दस करोड़ देंगे, सौ रुपया काटेंगे, तो सरकार को भी जिद हो जाती है कि हम लेंगे तो दस करोड़ ही लेंगे, सौ रुपया कम, इससे क्या हो जाएगा? इसका मतलब है कि आप हमको थोड़ा नीचा दिखा रहे हैं। विपक्ष कहता है कि भैया हम आपको दस करोड़ अप्रूव कर रहे हैं, सौ रुपये कम देंगे आपको, एक रुपया काटेंगे इसमें। यार जहाँ दस हजार या दस करोड़ हो, सौ करोड़ हो, वहाँ एक दो रुपया, दस रुपया, सौ रुपया से क्या मतलब है? इसका मतलब है कि आप कहीं ना कहीं, तो चाहे पॉलिसी कट हो, गवर्नमेंट के मानने पर निर्भर है, यानी लोकसभा सरकार वहीं रहती है, सरकार को बहुमत होती है, चाहे सांकेतिक कटौती हो, चाहे मितव्ययिता कटौती हो, यह सरकार के ऊपर निर्भर। ये दो ये बार्गेनिंग का तरीका हो सकता है। अगर विपक्ष एटीट्यूड में बात कर रहा है तो सरकार क्यों सुनेगी? अगर विपक्ष जो है मितव्ययिता की बात कर रहा है, पॉलिसी कट की बात कर रहा है और अच्छी बात बता रहा है, मौजूदा समय में अगर आप स्थितियों को ठीक से अध्ययन करें, है ना, तो यहाँ पर डिपेंड करता है कि जो विपक्ष के लोग हैं वो किस एटीट्यूड के हैं। डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री रहे दस साल, बहुत अच्छे अर्थशास्त्री हैं, है ना। और देश में अर्थव्यवस्था को बनाए रखना सबसे बड़ी चुनौती होती है। लेकिन मनमोहन सिंह साहब से आर्थिक सलाह लेने में कोई गुरेज होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। भाई कांग्रेस के प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन देश के नागरिक तो हैं ना। एक देश का होनहार एसेट आपके पास है तो उससे पूछने में क्या दिक्कत जाता है कि भाई इस पैरामीटर पे हमें कुछ आपकी तरफ से अच्छे सजेशंस दे दीजिए।
आउटसोर्सिंग भी तो सरकारें करती हैं ना भाई। सचिवालय में बिजली बल्ब लगाने वाला, कंप्यूटर ठीक करने वाला, सिक्योरिटी वाला, सब आउटसोर्सिंग तो किए होंगे, ड्राइवर आउटसोर्सिंग किए होंगे, कारें आउटसोर्सिंग किए होंगे, किराए का आप दफ, मकान लेकर के सरकारी दफ्तर खोल देते हैं, सब आउटसोर्सिंग हर जगह प्लॉट और बिल्डिंग थोड़ी करते रहते हैं। गवर्नमेंट तो आउटसोर्सिंग करती है, तो विचारों का आउटसोर्सिंग कर लो भाई। आपके यहाँ फाइनेंस मिनिस्टर हो या कोई भी मिनिस्टर हो, लगता वो कमतर पड़ रहा है तो बाहर से सोर्स ले लो, समझाने वाले लोग मिल जाएंगे। बात देश की है ना, बात आन बान शान की नहीं है, बात देश की जान की है। लिखो। अच्छा, मैं ये बता दिया, रिफ्यूज कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है, कम कर सकता है, बट बढ़ा नहीं सकता, ये लिख लो। मगर धनराशि बढ़ाई नहीं जा सकती, बढ़ाने वृद्धि करने का अधिकार उसको नहीं है। लिखें, not have the right to increase the amount, बढ़ाने का अधिकार नहीं है उसके पास। अगर मान लिया लोकसभा में लोकसभा इसको रिफ्यूज कर दे या कमी कर दे, कमी कर दे, तो ऐसे में गवर्नमेंट का क्या होगा, बजट का क्या होगा, सरकार का क्या होगा? मान लो अप्रूव कर दिया कि हम रिफ्यूज कर दिया आपके बजट को, बजट ठीक नहीं है, या उसमें कमी कर दिया, ऐसी स्थिति में सरकार का क्या होगा? बजट को रिफ्यूज़ कर दिया जाए, लोकसभा बजट के खिलाफ वोट दे दिया, रिफ्यूज़ कर दिया उसको, तो गवर्नमेंट का क्या होगा?
मेजोरिटी तो मेजोरिटी तो उन्हीं की रहेगी लोकसभा में।
हाँ नहीं नहीं, मेरा क्वेश्चन ये है कि बजट रखा गया है, वोटिंग हुई तो बजट के खिलाफ वोट हो गया, एक प्रकार से बजट प्रस्ताव को खारिज कर दिया लोकसभा ने, बजट पास नहीं हुआ, ऐसा हो सकता है ना। तो पॉसिबिलिटीज़ की बात कर रहा हूँ, अगर ऐसा होता है तो ऐसे में मोदी सरकार का क्या होगा, सरकार किस स्थिति में होगी? नहीं, बजट किसने रखा है? तो सरकार ने, आपने बजट रखा और लोकसभा कह रही है हम आपको बजट पारित नहीं, वो अप्रूव, वो गिर गया बजट। भाई बजट पे वोटिंग होगी ना, तभी तो आप पैसा खर्च करेंगे और तभी तो पैसा वसूलेंगे। क्या बोला कि संसद के बिना परमिशन से ना एक रुपया वसूल सकते हैं, ना संचित निधि से निकाल खर्च कर सकते हैं।
और बजट आपने रखा, बजट पास नहीं हुआ, लोकसभा ने पास नहीं किया उसको, बोला बेकार बजट है आपका, हम खिलाफ वोटिंग करेंगे। सरकार भाई साहब औंधे मुंह गिर जाएगी, उसका सब कुछ दांत टूट जाएगा, खत्म, नेस्तो नाबूद, नो कॉन्फिडेंस मोशन है ये, अविश्वास प्रस्ताव हो गया, अविश्वास हो गया। बजट पारित नहीं होने की स्थिति में सरकार खत्म। लिखिए एक लाइन, यदि लोकसभा में अनुदान मांगों का अस्वीकार करने, जो ग्रांट आपने मांगा है उसको अस्वीकार कर दिया जाए, if a motion to reject or reduce the demands of grant, यदि लोकसभा में अनुदान मांगों का स्वीकार करने या उसमें कमी करने संबंधी प्रस्ताव पारित हो जाता है, demands for grants is passed in Lok Sabha, the council of minister has to resign. तो मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है, क्योंकि as it is treated as a no confidence motion, क्योंकि इसे अविश्वास प्रस्ताव की तरह समझा जाता है, क्योंकि इसे अविश्वास प्रस्ताव की तरह समझा जाता है। ठीक हो गया। अब बजट में राज्यसभा की स्थिति पे लिखिए, Rajya Sabha position on the budget लिखें, budget proposal, budget presented in Rajya Sabha, budget Rajya Sabha में प्रस्तुत, एंड डिबेटेड ऑन इट, और उस पर बहस कराई जाती है। कैन गिवन दियर ओपिनियन, अपनी राय दे सकते हैं, बट नो कट मोशन, ना तो कोई कटौती प्रस्ताव, नॉर वोटिंग, समझ गए, ना इस पर मतदान कराया जाता। ये राज्यसभा की स्थिति है। सारा चीज कहाँ पे होगा? लोकसभा में। ठीक है।